नमस्कार दोस्तों आज मैं फिर से आपके सामने संगीज से चुड़ी हुई एक और वीडियो लेकर आधिर हो चुका हूँ तो लोगडाउन चल रहा है तो इस दोरान हम बहुत सारे काईदे और पलते सीख रहे हैं और बहुत सारे स्टूडेंट मैसे करते हैं कि सर आप बहुत अच्छा सिखा रहें तो ऐसे ही सिखाते रहें तो देखिए आपकी दुआएं हैं जिसकी विज़े से मैं बहुत अच्छा सिखा रहा हूँ और मेरी यही कोशिश रहे की कि मैं आपको बहुत अच्छे डंग से सिखाता रहा हूँ तो आज हम बात करेंगे और बहुत सारे स््टुडेंट ने और मेरे दोस्तों ने मैसेज किए कि सर अपने एक काइधा करवाया था हमें दाती दागे नाधा तेरकल तो इसके बारे में हमें बताया जाए और इसके आगे पल्टे भी करवाया जाए तो देखिए पिष्ली वीडियो में मैंने तीन ताल के आपको दो बहुत ही मैतre πुरण कायदे बताए हुए हैं और उनके मैंने 10-10 पल्टे करवाई हैं चार वीडियो उसमें आप देख सकते हैं और 4 वीडियो में आप देख उनको सीख सकते हैं आपने उनका रयास का दिए, तो इसका आप रयास आगे जाकर करें, और ये बहुत ही मेथ्यपूरन कायदा और इसके पल्टे हैं, वह उद्गे झाले हैं ये तिरकित का कायदा है, तो तिरकित tussen सारे समस्या हैं, तो यह हमारा आज का काईदा है तो इसके आगे हम तीन आज पल्टे करेंगे तो तीन पल्टे करके काईदा पहले फिर उसके तीन पल्टे तीन पल्टे अगर आप लिखना चाते हैं और ये काईदा लिखना चाते हैं तो description box में देख सकते हैं और अपनी कोपी पर लिख ले और फिर इसका धीरी-दीरे रियास शुरू कर दे और slow speed से रियास शुरू करें फिर आगे जाकर आप जिदनी speed बढ़ाना चाते हैं बढ़ा सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं बोल हैं हमारा काईदा है तो इसी speed में हमने बजाना है तो चलिए शुरू करते हैं तो ये हमारा काईदा है तो देख सकते हैं आप धाती कैसे बजाना है तो मैं सीदे सीदे आपको simple अच्छे डंग से पहले बता देखता हूँ दा ती ती आपका इससे आना चाहिए क्योंकि मैं इसलिए आपको ती इससे बजाना सिधाना हूँ तो तीरे किट वही है शुरू से फिर बजाते हैं दा ती भागे ना धा तीरे किट धा ती भागे ती ना ती ना ती ना तो यह हमारी first line उसकी काईदे की होगी अब second line ता ती ता आप ऐसे भी बजा सकते हैं तो अलग अलग गढ़ाने का style है बट आप ता ऐसे भी बजा सकत सकते हैं तो इतना आपने बजाना है अगर आपके मन में कोई बोल से जुड़ी हुए कोई कन्फिजर है तो आप बोलों की मैंने जितने भी बोल हैं तब लेके वो सारी वीडियो अपने चैनल पर डाली हुई है उसको आप देखकर उस बोल को सीख सकते हैं और यहां पर आप उस बोल को निकाल सकते हैं बड़ी आसानी से तो जलिए यह हमारा काइदा है अब इसको थोड़ा सा स्पीड में मिजा लेते हैं धाती धागे ना धाती धागे तीना गेना ताती धागे तीना गेना बाद में आप जितनी मरजी स्पीड बढ़ा सकते हैं कोई प्रॉलम नहीं है बट आपके बोल बिल्कुल सतीक और सही डंग से आपका टेकनीक से रियाज होना चाहिए कि उंगलियों में कोई रुकावट नहीं आने चाहिए तो देखिए बढ़ा सकते हैं तो ऐसे आप और स्पीड भी बढ़ा सकते हैं इससे ज्यादा भी स्पीड बढ़ा सकते हैं कोई प्रोडम नहीं है बट आप पहले Lew स्पीड में इसका चिडन से रियाज कर लेकादव अब हमשते हैं फस्ट फल्टे बशाय करना है धाती धागे ना धा धिर्कट động लेया करते हैं फिर यह आप प्रियााज कर सकते हैं तो यह हो गया, अब आगे तो इसका आपने यहां तक कैसे रियाज करना है, फिर कठा आप रियाज कीजिए इसका तो यह हमारा फिर्स्ट पल्टा है, तो इसका ऐसे आप रियाज कीजिए, बीज में आपने एक बात को हमेशा धियार में रखना है, कि आपके बोल, वही बोल निकलने चाहिए, जो मैंने आपको बताए है हाँ, वह यह हो सकता है कि एक दो बोल आपके कहीं चेंज हो जाएं, बट आप जो टेकनीक है, एक काईदे और पल्टे की वैसे ही रियाज करें, नगमे के साथ रियाज करें, तो बहुत अच्छा है नगमे के साथ ही रियाज करें, और फर्स्ट, जब आप सीख रहे हैं, मो दागे नादा तिर्किट धिन्ना, तो यहां तक आप सीख लीजिए, दाती दागे नादा तिर्किट धिन्ना, फिर देख लीजिए, दाती दागे नादा तिर्किट धिन्ना, तो इसको बजाने के बाद आपने फिर काईदा बजा जाए है, दाती दागे नादा तिर्किट अब पूरा वा जाते हैं ऐसे दादर पिण अब यहाँ पर देख लीजिए आप मैं यहाँ पर रूप रहा हूं तो सोरी यहाँ पर मैं आपको बताना चाहता हूं कि धाती धागे नादर ंदाती दागे तीना किना यहाँ पर तीना किना है और लास्ट में जब अगली फंक्ती आते तो दीना गिना है, इसको दियान में रखना है आपने, कोई आपकी यहां पर गल्ती नहीं होनी चाहिए, तो चलिए शुरू करते हैं, अब सैकिन बल्टा पूरा कर रहते हैं तो यह हो गया हमारा सैकिन बल्टा अब तीसरा पल्टा बीजाते हैं तीसरा पल्टा है दाती धागेना दागेना दाती धागेना दागेना अब बिना बोले मैं इसको बजा कर दिखा रहा हूँ तो यहां तक आपने इसको बजाना है और एक बात हमेशा ध्यान में रखनी है जैसे बहुत सारे स्टूडेंट पूछते हैं कि सर इसको निकालने में बड़ी प्रोलम आ रही है तो अगर किसी चीज को आपको बोलों को देखने के बाद भी आपको किसी को बोल को निकालने में प्रोलम आ रही है तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं और मैं उस बोल को निकालने के आपको ट्रिक बता दूँगा कि अगर आपकी कोई समस्या है तो वह आप लिख दे वहां पर कौन सा बोल है तो उसको दूर करने के लिए मैं वीडियो नेक्स्ट वीडियो में जब जो भी आपकी बोलों की समस्या है होंगी वो उसके जरूर डालूगा और एक और बात पूछते हैं स्टूडेंट की सर हमने पहले बिना नगमे के रियास किया है और पहले उन्हें स्लो स्पीड में ही रियास किया है सारे बोल काई दे के निकाल लिए तो देखिए बहुत अच्छी बात है बिना नगमे के आपने पहले स्लो स्पीड में सारे बोल निकालने सीख लिए अब नगमे के साथ उसका बिल्कुल स्लो नगमे की स्पीड कर लेनी है आपने वहां पर उसका रियास शुरू करना है बिल्कुल सही है आप उसका ऐसे रियास कीजिए तो आज के लिए द के उतना जिरूर शेर करें आज के लिए इतना ही नेक्स्ट पल्टों में हम इस काई देखें फिर मिलेंगे धन्यवाद